अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Chawal ki kheer, और अभी ईद भी आने वाली है कुछ दिनों में, तो आप ईद पर इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही इजीली बन जाती है और बहुत टेस्टी बनती है, और इसमें इंग्रेडिएंट्स भी हम बहुत कम ही यूज़ करेंगे। खीर में वैसे भी कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं। तो चलिए हम ये रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 1 लीटर मिल्क को बॉईल होने के लिए रख दिया है। हम यहाँ पे मिल्क को अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे और ये बॉईल होकर थोड़ा सा थिक हो जाएगा, तो ये हमारी खीर को बहुत अच्छा टेक्सचर देगा। तो इसको हमें अच्छी तरह से बॉईल करना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर मैंने इसको बॉईल होने के लिए रख दिया है। और अब हम इसके लिए लेंगे 150 ग्राम चावल। तो चावल को मैंने 2 से 3 घंटे भिगो कर इसको पीस लिया है, लेकिन फ़ाइन पेस्ट हमें नहीं करना है, दानेदार रखना है। और ये हमने 100 ग्राम्स चीनी ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे कि काजू लिए हैं, बादाम है, चिरौंजी है, और ये है इलायची का पाउडर। 5-6 इलायची को मैंने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पे हम अराउंड 3 to 4 cups पानी हम बॉईल होने के लिए रख देंगे। और इस पानी के अंदर जो हमने चावल का दरदरा पेस्ट बनाया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसको हाई फ्लेम पर हम बॉईल आने के लिए रखेंगे अब, और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। जब चावल में अच्छी तरह बॉईल आने लगेगा तो हम उस टाइम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और फिर हम इन चावलों को और 15 to 20 minutes के लिए पका लेंगे। थोड़ी देर हम 5 मिनट इसको ढककर बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो ये देखिए अब चावल जो है वो पकना स्टार्ट हो गए हैं और काफ़ी थिक हो गए हैं ये। तो 15 मिनट तक हमने लो फ्लेम पर चावलों को पकने दिया था और अब इस पॉइंट पर हम इसमें मिल्क ऐड कर देंगे। तो हाफ हाफ करके हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके। तो ये अभी मैंने हाफ मिल्क ऐड कर दिया और इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे ताकि कोई लम्स नहीं बने इसमें। और फिर कुछ देर बाद हम फिर आधा मिल्क इसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और जो अब हाफ मिल्क बचा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से इसको पका लेंगे। तो अराउंड 10 मिनट्स हमें और इसको पकने देना है।
और अब हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। इसमें ये अराउंड 2 टीस्पून मैंने इलायची पाउडर यूज़ किया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये अब मैंने काजू डाल दिए हैं इसमें, अराउंड 8 से 10 काजू को अच्छी तरह कट करके मैंने इसमें ऐड कर दिया। तो काजू डालने से खीर में बहुत अच्छे फ्लेवर्स आते हैं और ये बहुत अच्छी कंसिस्टेंसी आती है इसकी। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो खीर अब थिक होने लगी है, तो इस पॉइंट पर हम चीनी ऐड कर देंगे क्योंकि शुगर का भी जो वो मॉइस्चर है वो इसमें रिलीज़ होगा तो ये और पतली होगी। तो इस वजह से हम खीर इस पॉइंट पर ऐड करेंगे और 5 से 10 मिनट तक अच्छी तरह इसको पका लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल हमारी खीर बन के तैयार हो चुकी है और कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी आई है। जो शुगर का मॉइस्चर था वो भी पूरी तरह सूख गया है और ये बिल्कुल अच्छी कंसिस्टेंसी आई है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस ईद, ये बहुत टेस्टी बनती है और बनाने में भी बहुत ईजी है। तो ये अब हमारी खीर बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है और मैंने इसको ड्राई फ्रूट्स से गार्निश कर दिया है। काजू, बादाम, पिस्ता, चिरौंजी, आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस ईद पर। और अगर आप इस डेज़र्ट के अलावा अगर सिवैयों का ज़रदा बनाना चाहते हैं ईद पर, तो उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर मौजूद है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and please subscribe my channel for more easy recipes. Bye.